लास्ट लेक्चर में हमारी आपकी बाते मॉर्फोलोजी ओफ लावरिंग प्लांट पे चल लगी थी आज अपन सीखेंगे एनॉटमी ओफ लावरिंग प्लांट बोल्ट की तरफ देखिएगा परशानना हो ये परशानना हो ये जेको आज अगर हम क्लास नहीं लेटे तो हम परशान हो जाते हैं तो आज तो हमें लेनी के और आज हम लंभी लेंगे क्योंकि हमने दो दिन नहीं लिए हम पड़वड़ाय बैठे हैं इसलिए सुनो मैंने यही कन्वर्शेशन हुआ आज दो लेक्शर होंगे बाए होंगे ठीक है क्योंकि अगर देखो बास सुनो में बार उपर देखे उपर जैसे आप भोजन नहीं करते हैं तो आप संत्रिप्त नहीं होते हैं वैसे अगर मैं पढ़ा हूँ ना तो मैं पागल हो जाओ तो इसलिए अब बिटा पढ़ाने देना बोलना एक परसेंट नहीं सिफ सुनते जाओ कहानी चैप्टर नमबर सेक्स ए लाए जाता ग्लास में बाद में बतिया ले ना कहां वेठे हो सुनो अब बास सुनो बास सुनो कहते हैं चैप्टर नमबर 6 एनॉट्मी और फ्लावरिंग प्लांट इसमें NCRT ने जेनरल मैंसमेटिक टीशू पर्मनेंट टीशू हटा दिया पैरंगाइमा कॉलेंगाइमा जाइलम और लोयम हटा दिया सबसे अच्छा जो किया वो जाइलम और लोयम हटा के किया ठीक है क्योंकि यहीं पर आपकी तोड़ासा मामला पहस जाता है और सबसे बड़ी बात सबसे गलत जो किया सेकेंडरी को ठटा दिया वहाँ हमें बहुत मज़ा आता था अब सुनना बेटा उपर, कॉपी किराबे शोड़िए, पढ़ाने दीजे, छुप हो जाएए, एकदम छुप हो जाएए मॉर्फोलोजी ओफ लावरिंग प्लांड में, हमने प्लांड की मॉर्फोलोजी देखी थी जब प्लांड को आप बाहर से देखते हैं, जब प्लांड को हम बाहर से देखते हैं, तो हम उसकी क्या देख रहे होते हैं, मॉर्फोलोजी जब हम प्लांड को चीर के देखेंगे, तो हम उसकी क्या देखेंगे, एनाटोम flowering plant का मतलब angio sperm देखो जितने भी फूल देने वाले plant हैं उन सब को हमने रखा है angio sperm में पहले में morfo देखी अब इसमें हम देखेंगे एना ये बताओ morfology अलग-अलग angio sperm की क्या देखने में morfology अलग-अलग होती है घास भी angio sperm है पीपल भी angio sperm है लेकिन घास इतनी छोटी और पीपल इतना बड़ा पीपल में लकड़ा एंड घास इडाउट लकड़ा तो अलग-अलग angio sperm की morfology कैसी है अलग-अलग अब बात करते हैं एनाटामी पे अगर हम angio sperm की बात करें तो अलग-अलग angio sperm में अलग-अलग angio sperm तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ इनके बीच में क्या होगा तो पेटा मॉर्फोलोजी में भी डिफरेंस है और अनाटामी में भी डिफरेंस है अब क्यों डिफरेंस है लिखना बहुत प्यारी लाइन एक लाइन में पूरा परग्राफ NCRD का कतम होगा लेको अनाटामी का नाम सुनते ही सब आगे अनाटामी से डर लगता है कुछ नहीं हो दिए अनाटामी बहुत इंट्रेस्टिंग अभी देखना तो लेको डिफरेंट एंजो स्परम लेका ब्रेकेट में बोत मोनोकॉंट और डाइ का हhen अन्जो स्परम को दो पारग से डिवाइड किया है one is monocoat another is diacow different अंजो स्परम में monocon and diacow have some similarity have some similarity have some similarity that's why they were grouped together गेदर, उन्हें एक साथ रख रहा गया, अगर सिमलारिटी नहीं होती बच्चों तो क्या है एक ग्रूप में रख पाते हैं इंको, बोलते ही नहीं है, दैट्स वाइब ग्रूप टुगेधर, इन इंगेदर, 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 इं ब्रैकरट में मोनो कॉट और डाइकॉट अज्योस्पम को दो बाट में डिवाइट किया है one is monocot one is diacot different एज्योस्पम have some dissimilarity have some dissimilarity dissimilarity मतलब difference क्या मैं इसे variation कह सकता हूँ have some dissimilarity बहुत प्यारी लाईन हा रही हुए ऐसा दो दिन की कसर निकालूँगा आज have some dissimilarity bracket में have some dissimilarity bracket में और भाई गुटका बड़ा पसीना पसीना हो गए हो क्या बाद है have some dissimilarity कर लिया है बताओ इसका sympathetic काम कर रहा है कि पैरा simpa या पैरा simpa sweating हो रही है ना बाहर से देख रही है have some dissimilarity bracket में variation variation मतलब difference अरे किसी में याद करो पढ़ाया था tendril है अरे किसी में tendril होता है तो किसी में thorn होता है have some dissimilarity bracket में variation for adapt in morphology and anatomy both in morphology and anatomy both बहुत प्यारी लाइन लिख रहे हो sub include हो जाएगा इसमें in morphology and anatomy both ये बताओ variation क्यों है ताकि अलग अलग environment में अपने आपको क्या कर पाएं adapt बाइस ही दी बात है वेस्ट इंडीस के लोग कैसे हैं काले वो अपने इंवार्मेंट में अडाप्ट होने के लिए काले हैं हम मैं कैसा हूं गोरा हाँ नुहरा नी हो रहा लिखो have some dissimilarity लिखा in morphology and anatomy both for adaptation in different environment for adaptation in different environment अलग-अलग environment में adapt होने के लिए अलग-अलग environment में adapt होने के लिए सब में क्या है थोड़़द होड़ा difference for adaptation in different environment कर लिया उपर देखिए उपर अगर आप human physio को अलग रखते हैं geology अलग रखते हैं और botny अलग रखते हैं तो trust me आपको भायो बाती ही नहीं है आम तोर पर क्या होता geology का teacher अलग होता और botny का teacher अलग होता है अब इस level पर जाओ तो human physiology नहीं सीधी बात है अरे यार neural control and coordination एक neurologist को बढ़ाना चाहिए यार इस level पर ना कोई geology होती है ना कुछ botny होती है and if you can't connect geology with botny that means कि आपको बायो बाती ही नहीं तो देटर दोनों को relate करके चला जाता है क्योंकि दोनों living है तो दोनों में बहुत सारी similarities है अभी मेरे को दिमाग में आ नहीं रहा है मैं अभी कुछी तिन पहले एक न्यूस पेपर में का article पढ़ ला था तो उस article में था उस जगा का नाम नहीं याद आ रहा है बांजू शायद बांजू बांजू जगा का नाम उस पर उसको इग्णोर करो हाँ बांजू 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 खतम हो गई सुनो हमारी बात हम क्या कह रहे हैं बांजू जो हैं यहां के लोगों की जो स्प्लीन होती है उसका साइज नॉर्मल लोगों से बड़ा होता है पता है यह अपने पूरे दिन इनके घर जो होती है वो पानी के पीच में बने होते है यह साथ से आठ गंटा पानी में रहता है इनका ब bobलब सधियों से काम आ रहा है मतल involving सधियों से उनका थाम क्ल रहता है उनका प्रॉफेशन कोई बाता नहीतर देख को उनका प्रॉफेशन ही यही है बांजूज लोगों का कि वो मचलिया पकड़ते हैं तो मैक्सिमम टाइम उन्हें पानी के अंदर रहना पड़ता है अब पानी के अंदर जादा समय तक कब रहोगे जब आप में आर बी सी की मात्रा जादा हो या कम जादा आर बी सी जादा तो ऑफसीजन पकड़ेगी जादा और इस्प्लीन क्या करता है इस्प्लीन आर बी सी का गोदाम है ने ग्रेव यार्ड है वो बास सही है इस्प्लीन आर बी सी का कबरिस्तान है बास सही है लेकिन इस्प्लीन आर बी सी का गोदाम भी है अर्थाथ emergency condition में आपकी speed में धेर सारी आर्वी सी भरी रहती है जैसे एक बात बताईए आपको क्या लगता है इंडियन आर्मी कानपुर में नहीं होगी नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है यहीं पे होगा केंट एरिया में होगी इंडियन आर्मी जाओ मिला हो आप सुनों आप वो आर्मी यहां पर किस ले रखी गई रिजर्व emergency condition में यूज होगी अगर कोई वार होगा माली यह इंडो चाइना वार होगा पका तो इंडो चाइना वार होगा तो यह सारी आर्मी इमर्जेंसी में बुला ली जाएंगी ऐसे ही हमारी बॉडी इस्प्रीन में आर्मी रिजर्व करके रखती है कि जब emergency condition होगी बॉडी को oxygen के लिए जादा होगी तो इस्प्रीन सो सारी आर्मी निकाल दी जाएंगी तो बांजूस लोग क्या है यह maximum time पानी के अंदर रहते हैं तो वक्त के साथ धीरे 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 इनकी एनाटमी में घजब का चेंज हुआ अर्थाथ इनकी स्प्रीन का साइज बढ़ गया ताकि वो आर्बी सी स्टोर कर सके जादा अब जब आर्बी सी स्टोर क क्या कह रहा था इनवायर्मेंट उनका यह कह रहा था कि भाई तेरे को ज़्यादा देर तक पानी के अंदर रहना है तो वक्त के साथ धीरे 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 उनमें जीन चेंज हो गए 25 जीन अलग हैं जो हमारे पास नहीं है 25 जीन उनके पास ऐसे हैं जो हमारे पास हैं ही ने वक्त के साथ environment को face करते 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 वो gene उनमें develop हुआ और ultimately उनकी anatomy में क्या आगया change अब एक बात जरा सोचो ये तो एक example था एक animal का अरताज human में मैंने आपको एक example दिया कि वक्त के साथ क्या हुआ उनमें adaptation adaptation किस ले हुआ ताकि वो अपने environment से क्या करे अब अगर हम plants की बाते करें तो समझना मेरी बात अगर आप different different plants को देखो तो अगर आपने कभी notice किया हो कमल का नाम सुना है कमल के कमल के पते पर पानी कभी रुकता नहीं है कमल के पत्ते पर तो अलग-अलग प्लांट ने एडाप्टेशन किया, क्योंकि अलग-अलग प्लांट अलग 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 जगह पे रह रह रहा है, कोई प्लांट जंगलों में रह रह रहा है, तो कोई प्लांट जो है, सीरी सी बात जो कैनुपी वाले प्लांट होते हैं, कैनुपी वाले प्ला प्लांट, कोई प्लांट उनके नीचे होग रहा है, कोई आपका दलदल में होग रहा है, कोई प्लांट आपका पानी मोग रहा है, एक्वेटिक है, और कोई आपका रेकिस्तानी मिट्टी मोग रहा है, तो अलग-अलग प्लांट को अलग-अलग इंवायरमेंट का सामना करना है तो उनमें variation होना जरूरी है अब जोनों लाइन पढ़ओ पर यह क्या लिखा एक क्या लिखा है पानी यह पधि गृब जो सेम ग्रुप में क्यों रखा गया क्यों क्यों क्या है similarity और अलग अलग क्यों क्या बहुत सुन्दर डाइग्राम बनेगा, इधर देखेगा, अगर मैं एक प्लांट की बात करूँ, याद करो जब मैं फिलोस्पी और बायोजी पढ़ाता हूँ, तो इस समय मैंने एक प्लांट लाया था, और उसको छील कर तुम्हें जाहिलम और फ्लोम ये सारी चीज़े परशान ना हूँ, मैं दुवारा दिखाता हूँगा, मैं बार बार दिखाने के उच्छुग हूँ, हाँ, सुनो तो, हाँ, आप पॉली क्यों वहीं कॉंसेट लियर होगा, मान लो एक किसी प्लांट की डंडल है, क्या है, डंडल, तो देखो प्लांट में तीन तरीके का ट यह बताओ, जो सेल सबसे बाहर होगी, उसे पूरा प्लांट कवर करना होगा, प्लांट तो बहुत बला है साइस में, पूरा प्लांट, याद करो जब नियूरॉन पढ़ाईगी, नियूरल कंट्रोल एंड कॉडिनेशन, तो मैंने आपको यह सिखाया था, कि नियूरॉन क् किस लिए थी, ताकि वो आपकी बोड़ी के मैक्सिमम पोर्शन को क्या कर ले, कवर, अब आप मुझे आप बताईए, मैंने बताऊंगा, ये बताईए, जो सबसे बाहर होगा, जो सेल सबसे बाहर होगी, उन्हें लंबे से पूरे प्लांट को कवर करना पड़ेगा, तो उन इसके साथ में, सुनना मेरी बात गौर से, अगर एक बात सोचिए, रटना है नोट में, रटना है क्या, सोचो ना या क्यों लंबी होगी, क्योंकि पुरा प्लांट कवर करना है, दूसरी बात, ये बताओ, आपकी इसकिन का सबसे मुख के काम क्या है, कि बैक्टीरिया वग सीधे प्लांट गंदर इंडरी ना करे, तो आप क्या चाहेंगे, जो लंबी-लंबी सेल्स हैं, वो आपस में, क्या बोला, वो जो लंबी-लंबी सेल्स हैं, वो आपस में, लूजली पैक्ट जो दूर दूर रहें कि कॉमपैक्टली, का हैं कॉमपैक्टली, का कि बैक्टीरि कि बीच में टूटी टूटी हो अभी हेडिंग टक्नेट लिए और एपिडर्मल टिशू सिस्टम खतम अभी नहीं बिटा बहुत लंबा होता है अच्छा अगला अब समझना बिटा अगर मैं रूट को काट के देखू या इस्टेम को काट के देखू काट के अगर हम सामने से देखेंगे तो पता आओ अब इधर देखो बोल्ड की तरफ इधर देखो NCIT सब अलग अलग करके पढ़ाती है ठीक है वो तरीका साही नहीं है एक डाइग्राम बनाओंगा और एक ही डाइग्राम में सारी बाते हो जाएंगी एक डाइग्राम में तीन पेस का कंटेंट ना ये मेरा परसनल अविश्कार है पहले बताओ सेल लंबी रखेंगी चोटी सबसे बाहर वाली लियर पढ़ार है अब ये अंदर की बात मत करो हम से पहले सबसे बाहर वाला सिस्टम समझो ये माल लो लंबी लंबी सेल्स हैं कैसी लंबी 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 ज्यादा लंबी हो अरे भीया लंबी लंबी अरे भीया लंबी लंबी। temptation लंबी लंबी। लंबी। नोत्तमी जो ermी तुँफ। अरे सर से से आई तुफ। आपी के अदेदार में तो क्रास होगे या बटा हम सामने देख ये अपीडर्मिस है समझना? उपर उपर होए भाई, सुने मेरी 몸 आपीडर्मिस अलग बात है अपीडर्मल टीश्व इस्टम अलग बात हैं काहे देश सुननो मेरी बात ये cells की layer आपकी क्या कहलाएगी, epidermis, सुनना मेरी बात, cells की layer क्या है, epidermis, epidermal tissue system में अभी और चीज़ें आईगी, epidermis layer का नाम है, ये बताओ, अभी मैंने बोला था कि layer continuous होती है, बस तरी जो बीज़िक में आप बिलपुक्का छोड़े हो, अरे जो बीज़िक बिलपुक्का है, ये continuous है या नहीं है, नहीं है, समझो मेरी बात, बिटा एक बाद बताओ, पत्तियों को फोटो संतितिस करने के लिए क्या चाहिए, कार्बन डाई, औकसाइड, अगर बिलपुक्का नहीं होगा, तो क्या कार्बन डाई औकसाइड अंतर घुश पाएगी, अब सुनो मेर बात, मैंने इस epidermal tissue system को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, देखते जाना और सीखते जाना, एक कहलाएगा आपका, एक कहलाएगा root, एक कहलाएगी stem, एक कहलाएगी stem, और एक कहलाएगी leaf, आराम से सुनिएगा, रटिएगा, बलिकुल नहीं, समझना मेरी बात, ये root की epidermis, सुनो मेरी बात, प्लांड को जब तुम बाहर से चूओगे, तो आप उसकी क्या चूँ रहे हो, epidermis, epidermis layer का नाम है भाई, epidermal tissue system में कई चीज़े आएगी, एक एक करके बताऊँगा, अब ये बताओ, मैं कहराओ लीप और stem, और root, इनमें बताओ कौन है, जिसका सामन सनलाइट से हो रहा है, और stem क्या, जमियां के अंदर रहती है क्या, stem और leaf दोनों का सामना किस से हो रहा है, सनलाइट से, अगर सनलाइट से सामना हो रहा है, और मैंने पहले lecture में बोला था, lecture number very one, हर organism, अपनी body में, दो चीज़े बचा कर रखना चाहता है, water or energy, कोई भी organism, water or energy waste कोई organism, water or energy waste करना नहीं चाहता, अब भाया सनलाइट सीधे परती लीप पे, सीधे परती stem पे, तो सीधी बात है, यहां से, cell से क्या होगा, water loss, अब ये बताओ, water loss रोकना है अगर, तो मेरा मानना है, सर किसी ऐसी चीज़ की layer चढ़ा दो, किसी ऐसी चीज़ की layer चढ़ा द तेल को, पानी और लिपिड आपस में क्या है, solubile है, insolubile है, insolubile है, तो हमने एक wax की layer चढ़ा दी, ताकि जब sunlight से सामना हो, तो water का loss ना हो, अब मेरी बात सुनना, stem का भी सामना होता है, लेकिन ये बताओ, stem और leaf में किसका surface area साथा, surface area समझते हो ना, किसी भी object का वो area जो उसकी क्या बनाता हो, surface, stem और leaf में, समझना, stem और leaf में, आपने कहा, leaf का surface area ज़्यादा, तो ज़्यादा sunlight face कौन करेगा, leaf, बोलते ही नहीं हो या, leaf ज़्यादा face करेगी, ज़्यादा water loss का खत्रा किसको, leaf हो, इस वज़े से leaf में ये waxी layer मोटी होगी, और stem में ये waxी layer पतली कैसे? पानी बाहर ना निकल पाए, तो ससर, अगर पानी बाहर नहीं निकल पाएगा ना, तो पानी अंदर भी नहीं जाएगा, बोलो यार, और root का ससर का में है, water और mineral क्या करना है, absorb, तो बताओ इस पर cuticle चड़ाएं या ना चड़ाएं, okay is, okay is, okay is, I is, C is, तो leaf पर मैंने लिखा ये क्या है, thick cuticle, cuticle कैसी होगी, booty, ये water loss कराएगा या रोकेगा, बैसी लिए रोती है, ये तो दिमाग में रहेगा ना, thick cuticle prevents, prevents water loss, H2O को ही water बोलते है, prevent water loss, और वहीं पर, stem पर इसको मैं क्या बोल दूँगा, thin cuticle, thin क्यों बोला, पतली, वह कहा थिया, क्योंकि पतली ले रहा है, क्योंकि यहां से water loss होने के chances, का, क्योंकि surface area, का, तो यहां पर cuticle कैसी कर दिया, पतली, पतली, यहां तच बात clear हो तो सब लोग, आ, रूट में मैं लिखूंगा, cuticle, absent, cuticle, absent, आ, पिटा, इधर, इधर, बोल्ट की तरफ, रट रहोगी, समझ रहोगी, अनॉट मी बहुत conceptual है, मैं तुम्हें लिटरली बता रहा हूँ, अगर दा एनॉट मी ओफ सीड प्लांट किताब मैंने ना पढ़ी होती, तो मैं खुद इसे इतना conceptualize ना कर पाता, उस किताब ने आखे खोल दी मेरी, के हाँ हाँ, अने खोल तो बच्पन में गई थी, आखे मतलब अनॉटमी को देखने का थे को बड़े बड़े राइटर है, तीक, Campbell है, Joy है, इनकी किताब है बड़ी क्यू है, वो क्या बड़े बड़े राइटर क्या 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 क्यूटिकल को कुछ और लिख देंगे क्या, वो उसी चीज को, वो सौ ब बड़े राम, वाई पढ़ी तो मतलब अनॉटमी देखने का नतरिया है मतलगा, उन्होंने एक पेज उसमें लिखा है, बेसिक्स टूल्स टूल्स टू ग्रैब, ग्रैब मतलब पकरना, अरे यार इधर बेसिक टूलस, बेसिक टूलस टू ग्रैब प्लांट एनॉटमी, वह आपने मुझसे केते हैं कि कहते हैं साहिल सर आप एक काम करिएगा अपने बच्चों को भी बता दीजिएगा कि तीन प्रकार की सेल होती है प्लांट में प्लांट में प्लांट कोई भी हो सेल कितनी होंगी तीन नाम ले बता प्लांट में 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 प् है तो सीधी बात है बाकी बची फैरेंगाइमा एपीदर्मिस क्या जब नहीं पता है आज बन करके बोलो पैरेंगा इज बाकी मैक्सिंम किताबें लिए लिख देती ही कि लीप की क्यूटिकल मोटी होगी, इस तैंब की क्यूटिकल पता ही होगी, यह मैं कोई बात हुई? कैथरीन इसू ने पता नहीं कैसे कैथरीन ऐसा कर लिया शायद दिमाग थोड़ा उपर आ गया हूँ कैथरीन इसू कैथरीन इसू फोटो देखो तो समझ में नहीं आएगा क्या थी अब समझना कैथरीन इसू हर बात को कॉंसेप्चुलाइज करके बोली उन्होंने कहा लीप पर क्यूटकिल मोटी तो क्यों मोटी पहले क्यूटकिल है क्यों ताकि वाटर का लॉस रुक सके क्योंकि इनका सामना होता है संलाइट से फिर लीप पर क्यूटकिल मोटी क्यों इस टेम पर क्यूटकिल पतली क्यों क्योंकि लीव का सर्फरेस एरिया ज्यादा, तो वाटर लॉस होने का चांस है। छादा। तो आ, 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 इता। न मुनननन न, ना बिटाना। ये कौन सी सेल है, एपीडर्मेस। एपीडर्मेस, कंटी निवस। कौनुवस। continuous continuous layer यह बताओ बैक्टिरिया घुशने में मदद करेगी रोकेगी प्रिवेंट्स इन्फेक्शन यह बताओ सिंगल लेयर है कि डबल लेयर है सिंगल यूजली सिंगल लेयर ही होती है यूजली सिंगल लेयर अब एक बड़ी प्यारी लाइन लिकने वाला हूँ एक करणल में उपाएगी, सुनो दो शब्द क्लियर कर लो, अगर ये दो शब्द क्लियर नहीं है बात आगे नहीं हो पाएगी, बात पोह को यहीं लगाम लगाना पड़ेगा दो शब्द सुनना, एक शब्द कहलाता है प्राइमरी, एक शब्द कहलाता है सेकंडरी, जब तक ये क्लियर नहीं हो जाएगा बात आगे नहीं होगी, प्राइमरी का मतलब होता है लंबाई, लंबाई से रिलेटेट कोई वर्ड आ जाए तो क्या होगा प्राइमरी, प्राइ जितने लंबे चौले प्लांट हो पहले तुम किसमें बढ़ोगे लंबाई तो लंबाई से जुड़ी सारी चीजों के लिए अमा लंबाई से जुड़ी सारी चीजों के लिए शब्द इस्तमाल होता है प्राइमरी सुन लो अच्छे से मैं बोल रहा हूँ तो लंबाई से जुड़े के लिए क्या होगा प्राइमरी चौड़ाई से लिए सेकेंडरी प्राइमरी घ्रोथ लंबाई और चौड़ाई सेकेंडरी घ्रोथ चौड़ाई अच्छ लिखो मत भईया इसे दस जगाए गाई लिए लंबाई के दोरान जो जाइलम बनेगा प्र प्राइमरी, हमें पता है तुम कुछ नहीं सुन रहे हो, तुम बस लंबाई सुने ने प्राइमरी ठेल दिये, अब तुम ये सुन लो कुछ सरशब्द क्या बोलने है, जाहिलम या, फ्लोयम, चोडाई के दोरान, जो फ्लोयम बनेगा वो, सेकंडरी, पता नहीं क्या बोलने मुझे खुद नहीं पता, बात में आएगा, लंबाई के दोरान, जो मेडूलेरी रे बनेगा वो क्या है, प्राइमरी, और चोडाई के दोरान जो बनेगा वो, सेकंडरी, बोलो भया, देख रही हो कैसे नमूने है, क्या प्राइमरी और सेकंडरी इकनम क्लियर हो गया है, एक बात बताओ, प्लांट जब चोड़ा, एक सुनो तो सुनते ही नहीं मेरी बात, हाँ, सुनो तो यार, चोड़ाई के, इस देखो, भाई साब, तर गयते हम भी, दो दिन से नहाया नहीं हूँ, पिछले पंदरा दिन से इतना ज्यादा विजी शेडूल हो गया है कि खा नहीं पा रहे हैं, और भी चीजह नहीं कर पा रहे हैं, हाँ, सिर्फ पढhा रहें और बुक बनाए जा रहे हैं, इदर सुनो, प्लांट अंदर से ग्रोध करेगा जब बाहर से, जब अंदर PC, बाइन करेंगी हाँ देखो, सबहात का खेष है, जब अंदर PC, देखो, क्या पहिंगे आ रहा है अजकर हवाई चप्पल भाई साथ इसमात लग रहे हैं तुम्हें लग रहे हैं ये गलत बात है सुनो जब प्लांट चौडाई के दौरान बढ़ेगा सुनो तो जब चौडाई में बढ़ेगा सेल डिवाइड करेगी तो बाहर वाली लेयर पे लगे इस लोग कहींगे सर बॉयल स्लो नहीं लग रहा है यहां तो वॉल्यूम ज्यादा प्रेशर कम होना चाहिए था यहां तो पटक के मारेंगे सही जगा लगाओ इधर अब यहां पर अंदर अंदर सेल डिवाइड कर रही है चौडाई में बढ़ लंबाई में चौडाई में फाउंड इं प्रायमरी प्लांड बॉड़ी मतलब लंभाई के दोरहा पूज चौडाई के दोरहान एपीडर्मिस क्या होगी फट ही है पहले कॉंसेप रिग्दम क्लियर हो गया है अगर यह बताओ मेरी प्रायमरी प्लांड बॉडी कि सेंट्री द्री है लो ओल सोल पीलांट बाढ़ी क्या यह बात के रहें वहीं कि बुटा इतना लिख लिए काम करना दो पेजो जोने गंशिए इंसी इंदी हश्चोग कोई बात नहीं दो पेज लेना तीक है और बडा बनाना लिखने का बहुत सारा जंपा छोड़ना गहां वह लिखने की बहुत कुछ लिखना है एक ही डाइग्राम में सब खतम करना है रूड भी इस्टेम भी और लीफ अलग अलग नहीं पड़ेंगे इसको छापिएगा कंटीनुवस और अच्छा कंटीनुवस सिंगल लेयर कंटीनुवस बिटा बात मत कीजिए कंटीनुवस सिंगल लेयर ठीक एक पॉइंट ही जगा छोड़ना इसमें अब शापो कहते हैं उपर उपर हम नहीं पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे आप हमें हमसे बाप से पूछ है एपी डर्विस और उसके अंदर कमाल बताओ कौन कहा से पानी का लउस होने का खत्रा जाता है एपी डर्मिस या अंदर कमाल कहा से वाटर लोस होने का खत्रा जाता है अरे तुम लाख क्यू टिकिल बना लो थोड़ा बहुत वाटर का लोस होगा उसको उसवजे से हम लोगों को क्या करना चाहीए कुछ ऐसा जुगार ढूनना चाहिए कि epidermis को पानी की कभी कमी ना पड़े epidermis में बड़े-बड़े पाये जाते हैं थेले और इन बड़े-बड़े थेलों को बोते हैं vacule क्या बोते है ? vacule इनी के अंतर पानी स्टोर्ड रहता है कि कभी इमर्जेंसी कंडीशन आएगी अगर तो इनी वैक्यूल से सेल क्या ले लेगी पानी बड़े वैक्यूल किसी भी सेल में पाये जाएंगे तो क्यों पाये जाएंगे प्लीज सुनिए मेरी बात वैक्यूल क्या होता है एक तरीके से प्लांड का स्टोर हाउस है अर्थात एक तरीके से प्लांड का गोधाम है प्लांड की सेल्स में वैक्यूल आपको आगे पलाओंगा प्लांड की सेल्स में वैक्यूल बढ़े पाये जाएंगे एनिमल्स की सेल में वैक्यूल छोटे होते हैं या अपसेंट होते हैं रीजन पता है विगॉस प्लांट कांट मूव फ्रोम वन प्लेस तू एनडर प्लांट को अगर इमर्जनसी पढ़ी तो एक जगा से दूसरी जगा नहीं जा सकता इस वज़े से वो अगर कभी भी उसे अच्छी चीज मिलती है तो वो इस्टोर करके किसमें रख लेता है वैक्यूल बट एनिमल्स केंड मूव प्रोम वन प्लेस तू एनडर तो एनिमल्स डोंट नीड तो इस्टोर सच कांड ओफ तिंग्स लिखो प्लांट सेल में वैक्यूल बड़ा होता है जो चीज हिंदी में वो चीज हिंदी में लिखेंगे क्योंकि अगर कोई emergency condition आती भी है तो दे कांट मूव फ्रोम वन प्लेस तो एनाडर फॉलिस्टॉप emergency condition में प्लांट वैक्यूल में स्टॉर्ड माल अब वो पानी हो, मिन्राल हो, जिस चीज की कमी पड़ी हो समझ के मेरी बात? वैक्चूल में स्टोड माल का यूज करते हैं नेक्स पॉइंट एनिमल्स को वैक्चूल की कोई खास आउशक्ता नहीं है विकॉज उनकी बॉडी में किसी चीज की कमी होती है तो वो लोको मोशन करके उस चीज को प्राप्त कर लेंगे उपर, एपिडर्मस में क्योंकि सीधी बादर सनलाइट का सामना सीधे किसका होगा है? एपिडर्मस तो एपिडर्मस को आउशक्ता है कि वो पानी को क्या रखे? इस्टोर डैक्स वाए एपिडर्मस में बैक्ट्यूल का साइज क्या होगा? बढ़ा अब अच्छा सोचिए आप लोग एक सेल में बैठे हैं उपर और उपर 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 देखे ये पूरा क्लास नहीं एक सेल है सेल के अंदर भरा होता है साइटो प्लास और अगर मान लो बीचो बीचे गुबारा है गुबारे का साइज बढ़ता जा रहा बढ़ता जा रहा बढ़ता जा रहा बढ़ता जा रहा तो मेरा मानना है साइटो प्लास किनारे चला जाएगा आप बाती नहीं समझभाए मेरी बात का अगर बाल लो पीचो पीचे गुबारा है वही गुबारा क्या है वैक्यूल जैसे गुबारे में एक लेयर होती है वैसी वैक्यूल में एक लेयर होती है बिल्कुल गुबारे जैसा अगर गुबारे का साइज बढ़ता जाएगा तो चारो तरफ का साइटो प्लाज पेरी पे गैक्यूल गैट्स वायर, पेटी फेल साइटोप्लाइब, इस अप्रीश नमस्ते जा रहा है, इसल लंबी होगी, कंटिनूएस होगी, कॉम्पैक्ट्ली पैक्ड होगी, यह भी पॉइंट बना लो, हां लिका है लार्ज बैक्यूल गैट्सवाय पहरी फेल साहित अप्लाइब, लार्ज बैक्यूल, जैक्क्यूल गैट्सवाय है, पहरीफिर्ल साइटोप्लाइब, इस ओर अच्छा ह गॉइस Kerry पेक्ण लेयर और अच्छा, कॉम्पैक्टली पैक्ड लेयर हो गया हो गया आप एक पॉइंट बना के लिखिया लग से नोट पॉइंट है इस्टोमा स्टोमा स्टोमा क्या होता है स्टोमा स्टोमा इस सिंगुलर ओफ एक वचन बहु वचन समझते हो ना इस singular of istomata एक istomata को हम लोग क्या बोलते हैं istoma और बहुत सारे istomata हैं तो क्या बोलेंगे हम लोग istomata बहुत सारे istoma है तो istoma is singular of istomata कर लिया क्या हम ये भी बोल सकते हैं istomata is plural of istoma अरे बताओ यार bold की तरफ देखो मैंका इधर देखो इधर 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 बोल्ट की तरफ मुन्ना ध्यान दो इधर आओ इधर बड़ा ये बताओ लीप और इस्टेम में कहो सीड़ा सीड़ा रटा दे इतना conceptualize कर दिया देखो हर चीज थैंक्यू बोलो इट्सोगे इट्सोगे लीप और इस्टेम कितना मजा आ गया एनॉटमी के लावा कोई बात कर लो इनकी पूरी एनॉटमी खुद हो जाती है लीप और इस्टेम बताईए दोनों में फोटो संथिस करना मेन काम किसका है अच्छे तो क्लोरोप्लास किसके पास ज्यादा होगा किसके पास पक्का आपको एक बात बताए फोटो संथिस करने के लिए कारबन डाई ऑकसाइड चाहिए कारवन डाई ऑकसाइड घुसने के लिए छेद चाहिए तो बताओ छेद किसके पास ज्यादा लीव या इस्टेम लीव के पास इस्टोमेटा ज्यादा इस्टेम के पास इस्टोमेटा कम तो मैं लिखूँगा मैं तो लिखूँगा मैं तो लिख डालूँगा लिख दिया मैंने इस्टोमेटा जादा और इस्टेम के पास इस्टोमेटा कम और रूट के पास इस्टोमेटा इस्टोमेटा इस्टेम के पास कम रटना ही नहीं है भईया सुनना है हो गया कितने लोग ये मानते हैं कि चूलहा जलाते हैं तब खाना बनता है चूलहा जलता है तो खाना बनता है जो लोग मानते हाथ उपर करें आप लोग क्या जलाती है जब आप गहाँ गैस जब जलती है तो क्या बनता है खाना पत्का उपर देखें उपर अगर खाना जल्दी बनाना है तो इसका मतलब यह नहीं कि इसमें बं फेक दीजिए धीरी आँच पे पकाएं वरना दाल को जलता पाएं तो देखो फोटो संधितिस करने के लिए संलाइट चाहिए ये बात सही है समझना मेरी बात अगर कोई कहे मुझे दोसा बहुत पसंद है तो ये नहीं एक ट्रक भर खा लोगे उतना ही खा पाओगे कि बस तुमारे लास पोर तक वो भर जाए समझो बस उतना ही मैक्सिमम खा सकते हो कि पूरी पूरी नौ मीटर लंबी सुर्ण भर जाए उसके बाद खाओगे तो इधर अंदर उधर बाहर ऐसा मैं नहीं कहता हूँ तो कहते हैं सनलाइट चाहिए फोटो संदेटिस के लिए बहुत अच्छी बात है लेकिन इतनी भी जादा नहीं चाहिए कि हमारी सेल जल जल जाए हमारा क्लोरोफिल जल जल जाए क्लोरोफिल क्या करता है सनलाइट को एब्जॉर्ड यह सम्मत करना है बास सुल सनलाइट चाहिए सनलाइट चाहिए लेकिन इतनी भी जादा नहीं चाहिए कि हमारा क्लोरोफिल जो सनलाइट को किया करता है एम्जोर अचरी आतल सोलर पैनल लगते हैं तो टो इसका मतलब यह नहीं है कि सोलर पैनल को ले जाकर सीधे सूरमें डाल नाल तो इतना भी सनलाइट नहीं चाहिए कि वाता के और सिफॉस की साफिर लख Uz अगर उपर सनलाइड बेहत इंटेंस पढ़ लगी होगी तो मेरा ऐसा मानना है भाई साब कि अगर एपीडर्मिस में आपने क्लोरोप्लास रखा तो क्लोरोप्लास जल जाएगा तो बताओ एपीडरमिस में क्लोरो प्लास आपता अपसेंट होता है इसका एक फाइदा है फाइदा पूछो क्या है पूछो क्या है देखो बेटा संनलाइट कितनी भी ज़ादा हूँ लेकिन अगर संनलाइट एक सेल को क्रोस करके जाएगी ना तो लाखो मॉलिक्यूल से टकरा के जा रही है मेरी बात सुनो बढ़ी बहुत मंस बढ़ा रहा सनलाइट अगर एक सेल को क्रॉस करके गई तो सेल के अंदर लाखो मिनरल, लाखो आयंस उनको क्रॉस करके अंदर जा रही है तो बताओ अंदर जाते हो कि इंटेंसिटी कम होगी या जादा बोलो यार कोई चीज लाखो मॉलिक्यूल टेकरा के जा रही है तो बताओ कि इंटेंसिटी सल्लाइट के अंदर जाते हैं वक कम होगी या जादा जादा अब यार लाख मॉलीकुल क्रोस करके जा रही है यार मान लिया एपिडर्मिस में क्लोरोप्लास नहीं रख सकते हैं एपिडर्मिस रखोगे क्लोरोप्लास जल जाएगा कोई मतलब ही नहीं रखने का यार लेकिन अंदर तो भाई जो सेल है वो पोटो संथिस करेंगी नीव की तो भाई अंदर जब बात नहीं समझे ऊपर रखोगे क्लोरोप्लास पहली लेयर में रखोगे तो चल जाएगा कंफर्म लेकिन जब संलाइट इस लेयर को क्रॉस करेगा तो क्रॉस करते वक्त लाखों मॉलक्यूल से ठकराएगी संलाइट की इंटेंसिटी ठीक ठाब क्या हो जाती है का मीजो मतलब क्या हुआ और फिल मतलब बोलते ही नहीं हुए यार कभी पती को छुआएं और नीचे जो तुम छूटे हो न वो एपीडर मेंस है क्या है पती के बीचों भीज जो सेल भरी होगी मीजो मतलब बीच मे फिल मतलब पती उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे मीजों, फिल, क्या ये बात एक दम क्लियर, अब भाया अंदर सनलाइट आ रही है, प्लीज सुनना बहुत अच्छे से, एपिडर्मिस पे क्लोरोप्लास रखने का कोई जोशे था ही नहीं, क्लोरोप्लास जल जाएगा, लेकिन अंदर क्लोरो अंदर क्लोरोप्लास रखे हैं, वो उनकी दिवारें पतली हो या मोटी है, मोटी, अरे जितनी पतली लेयर हो, इतनी आसानी से लाइट क्या कर जाएगी, क्रोश, पहले लॉजिक पकड़ पाए, एपिडर्मिस पे क्लोरोप्लास क्यों नहीं रखा, जल जाएगा, अंदर जो क्लोरोप्लास रखे हैं पत्तियों में वो थिन वार्ड क्यों है, क्योंकि अंदर आते वकि इंटेंसी टी हो गई है, कब? अब और, अब इंटेंसी टी हो गई है, अब क्लोरोप्लास भी तुमोटा कर दो, तो फिर प्या या लाइट अन्दर पहुँछ पाईगी प्रो क्लोरूप्लास्ट मीजो फिल देखते जाएगा और सीखते जाएगां तुमें पुरा डाइग्राम देदूगा परिशान मत हो यह आई इदर देखिए बायो बैनों सामने देखो एपी डर्मिस में क्लोरूप्लास्ट क्यों नहीं है जल जाएगा और अंदर थिन वाल्ड क्य परिडी क्या हो गई है कहां एकदम क्लियर मक्षन की तरह अब सुनो मेरी अगली हाथ बहुत सुन्दर बहुत कन्फियुज होते हैं आप लोगे इस्टो मैटा इस्टो मैटा इस्टो मैटल ऑपरेटर संस और स्टो मैटल अपरचर इन चारों चीज़ को एक मान लेते हो पह स्टोमेटल एपर्चर और इन शारों को आप एक मान ले तो चीजे हो जाती ही गलत अब क्लियर कट सुनना मेरी बात यह जो छेद दिखाई दे रहा है इस छेद को बोलते हैं इस्टोमेटल एपर्चर एपर्चर का मतलब क्या होता है छेद अब चाहो तो पोर बोल दो चाहो पांचो एपर्चर बोल दो एक आए बात है लिखो मत ओपागल ओरत हां इस्टोमेटल एपर्चर पक्का यह बताओ हमने बड़े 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 होटलों देखा है हम गए तो नहीं लेकिन बाहर से देखा है इधर हां और गया है एक बाद होटल ताज अंदर नहीं गए बाहर से अंधर पता चला हमको वो डिविवा बता दिया काज 500 पर चाय मिलते हैं पांसो की चाय है यह पूरा काका दिव चाय पिला दे हैं पांसो काय धक्का लग गया पांगर जानते हैं यह लोग कैसे वेको बनाते हैं रोशयतो विद मुझयतो है ना आएगा दो समोसा एक लाल चटनी मतलब कुछ भी नाम रख देतें लंबा सांग्रेजी नाम रख देंगे देखा होगा ना नक्सें बजी प्रिपांजा आएगा कुछ नहीं मिटा आएगा भुट्टे का दाना नमक लगा के अलागे का भागो इससे अच्छा देशी खाना काओ मजा आता हुसमे पी आज मंगा हो लाल वाला चटनी मिलेगा अब सुनो हमारी बात हम खाने के बहुत शोकीन है बाई साब बहुत खाते हैं आओ तभी ये हाल है अब जाता कहां ये तुम बताओगे सुनो हम क्या कह रहे हैं क्यों बता है ये बात खाना खाना इस तेम चल लही थी रूट चल बात आने वाली थी ताज को मताएं कोई बात होगी है हाँ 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 आ गया अगया सुनो इस्टो मेंटल एपर्चर एपर्चर का मतलब छे बड़े-बड़े होटलों में देख रहे हैं और साधी भी आजकल नो टंकी चलती है कि जहां पर दर्वाजा वाला छेद होता तब ही तो इज़ा उधर होगे यार वहाँ पर ऐसे दो दर्वान खड़े रहते हैं गार्ड बनके देखाऊगा न मुच्छी मुच्छी वैसे इन छेद के दोनों तरफ सेल्स पाई जाती हैं क्या पाई जाती हैं सेल्स अलग से बिटा कुछ नहीं बोलना दिक्कत हो जाए इस्टो मेटल एपर्चर छेद को बोला छेद के इधर उधर ये जो दो सेल्स हैं इन्हें बच्चों बोलते हैं गार्ड क्या बोलते हैं गार्ड क्या ये बात एक दम क्लियर है भाईया गार्ड क्योंकि बिल्कुल छेद के इधर और उधर अब सुनते जाना मेरी बात इस् इस्टो मेटा कुछ प्लांट में हर प्लांट की बात नहीं कर रहा हूं कुछ प्लांट में गार्ड सेल की अगल बगल जो सेल्स होती है प्लीज सुनना मेरी बात कुछ प्लांट में गार्ड सेल के अगल बगल जो सेल होती है विसिनिटी का मतलब होता है अगल बगल अगर मैं इसका 3D डाइग्राम बनाओ, just a second, I am forming 3D डाइग्राम, how much, how much, very much, very much, तो अब क्या है, समझे न, ये लंबी लेर कर दिये, अब क्या है, गार्ड सेल के, अगल बगल की सेल्स क्या होती, वो चपटी हो जाती है, कैसी बिटा, चपटी, चपटी, गार्ड सेल्स के, अगल बगल की सेल्स, इन सेल्स को बोलते हैं, सबसी डेरी सेल्स, कौन packing सेल्स, सबसी डेरी सेल्स, सबसी डेरी सेल्स का function, तो बहुत सारे है, लेकिन आपको सिर्फ एक जानना है, एक से जादा आपको नहीं जानना है, ये बताو, desert के plant को, पानी बचाना है बताते ही जब देन है यह बुधेंगे बचाना है ना वाणी बचाना है ही पानी निकलेगा इसी छेट से बोर्टर का लॉज़ी होगा भाप के रूप सीधी बात है जब संलाइड गिरेगी तो पानी का क्या होगा लॉस और पानी किस रूपन गलता है भाप लेको लॉस ओव वॉटर इन वैपर इस्टेट लॉस ओप वॉटर इन वैपर इस्टेट पानी भाप के रूप में निकलेगा रहे बताओ यार जब प्लांड गरमाएं पानी निकलेगा इन शेट से पताओ लॉस ओव वॉटर इन भाप स्टेट लॉस ओव वॉटर इन वैपर स्टेट इस पॉल ट्रांस्परेशन अकल से मैं कोर्ट उट पहन क्या होंगा वाइट श्रट ब्लैक पैंड और बलेसर ब्लेसर ढाल किग नहीं काला वाला चस्मा निकलेख वोगए वाइट इस वाइपर इस पॉल ट्रांस्परेशन इस कौल घृट घृट जब लाइट गिरेगी क्या बोला लाइट गिरेगी तो इनी स्टो मेंटा से भाफ की रूप में क्या निकलेगा पानी बहीया रेगिस्तान का प्लांट है दुपैरियम इतना धाम होता है के प्लांट इक переп Alt अब सोचो इतना सारा लाइड गे लेगा टीदेर सारा क्या निकलेगा भाफ तो रेगिस्तान के प्लांट क्या चाहेंगे जब इंटेंस धूफ हो तो उनके ये छेद बंध हो जाएंगी खुले रहें और अगर खुले भी हूँ तो बहुत हलका सा कि पस कारवन डायोक्साइड थोड़ी फोड़ी सुलुक-सुलुक मिलती है ताकि क्या कर भाए फोटो सिंफेसे अब सुनना तो क्या करें ये इन प्लांट्स में क्या हुआ यह जो अगल बगल की सेल्स है ये डिवाइड करके उपर आ जाती है मेरी बात नहीं समझें यह चेद है ऐसे समझो ऐसे समझो इदर देखो इदर ऐसे समझो ऐसे ऐसे यह चेद है अरे यार तो और क्या चाहिए जीगों में बिटा इदर सुनो इदर वॉजा है आज और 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 इससे कंसेट्विल क्या समझाने भाई किरें आ़ और हाँ ये स्ट्वमेटा का क्या है छेट ढाब बनके पानी अंदर से निकलेगा हा रहा और कारवन डाइंद अंधर जायेगी यह इस्ट्वमेटा का छेट अब स्ट्रांग ड़े फिस सन वहां है अगर बागल की सेल जो है सब्सीड़े गांट जल के बगल वाली बता ओ सब्सीडेरी अगर हां देखना मेरा सब्सीडेड होती है अगर बहन यह डिवाइड करके ऊपराजाएं तो छेट में नीचे रहे गया अरे अगर सब्सिडेरी सेल डिवाइड होकर उपर आ जाए तो छेद नीचे रहे गया अरे पूरी ऐसे दीवार है बोलो यार यह पूरी सब्सिडेरी सेल की क्या है दीवार अब अगर अब अगर अब अगर अगर अब अगर वाटर मॉल्किउल निकलेगा तो दीवारों से टकराएगा वैपर जब दीवारों से टकराएगी तो अपनी काइनेटिक एनरजी लूँज करेगी इसका मतलब वैपर कंवर्ट होगा लिक्विड में अब लिक्विड प्लांट के पास ही रुक गय तो बताओ इससे water loss बचा या water loss हुआ या रुका एकदम क्लेर ने थोड़ा बहुत तो होगा या देखो तो सबसीडेरी सेल डिवाइड करके क्या हो जाती है उपर हर प्लांट में की डेजल्ड वाले में अब सुनना छेद और गार्ड सेल मिला के क्या बोला इस्टो मेटा इस्टो मेटा और सबसीडेरी सेल इन दोनों को जोड़ दो तो बनेगा इस्टो मातल इस्टो मेटल आपरेटर्स पका छेद प्लस गार्ड सेल इसकाल इस्टो मेटा इस्टो मेटा इस्टो मेटा और सबसीडेरी सेल मिलकर इस्टो मेटल आपरेटर्स क्या अब इसको बोलो स्थोमा सबसे बढ़े एक सिंगल को क्या पोलोगे इस्टोमा अब मैं इंगलिस में बोलने जा रहा हूँ इज इस्टोमा है इज इस्टोमा है गाल सेल एंड इस्टोमेटल छेता एंड इस्टोमा प्लस सबसे डेरी सेल हमेशा की कभी-कभी कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-क-भी-कभी बहुत हराब लगती है आँख बन गर के नीन में रहते हैं जो शेड मिलती उठा लेते हैं जो मिलती है किजी किजी इन कुछ ओन न मिल जाए पहिंग चले आए अरे एक बाद एक बाद बता रहा हूं इसे इस कर्मिक मौसम है बोलो बतो गया बिटा दिमाग भैग गया ओ इधर ओ ये तरीके होते हैं टॉपिक से डाइवर्ट करके ने टॉपिक को शुरू करने के सीखो बोलो सर नमस्ते सर नमस्ते हाथ नहीं क्या बहुत जोड़ दिए हाथ है जो अरे नमस्ते में हाथ जोड़ोंगे ना यार करो ऐसे करो बोलो सर नमस्ते सर नमस्ते बिल पॉक्ता अरे यार नमस्ते कों करेगा बे इनका नमस्ते है इधर इधर सरो बोलो सर नमस्ते सर नमस्ते स्टो मेटल स्टो मेटल छेदा अरे यार और अगल बगल की सेल कौन सी सेल गार्ड सेल और उसके बगर अगर होती तो सबसिडेरी जरा चुओ इस गार्ड सेल को ये पहले बताओ ये देखते ही नहीं मम्मी बता देंगा अपनी मांगाल खीटते है ये जो है रुक जा इधर की जो सेल वाल होगी इधर की जो सेल वाल होगी वो इस्टो मेटा के छेट की तरफ है की अवे है और इधर वाली अंदर या बाहर अंदर ये भी अंदर अंदर वाली पतली मोटी मोटी और बाहर वाली लेयर क्या होगी पतली बोलो भीया मैं पागल हो जाओंगा के जाओंगा ये कहना नहीं अंदर वाली बॉल क्या होगी मोटी और बाहर वाली पतली बुरा तो नहीं माने बढ़ी बात का अच्छो लेयर की बात कर रहा हूं इधर देखो इनर वाल पतली कहा लिखें यार दार सेल इनर मतलब टूर्ड छेदा या अवे फ्रॉम छेदा इनर पतली ओ मोटी मेरे दिमागों में आ गया मोटी आउटर पतली क्या ये बात एकड़म क्लियर है भाई या इधर देखो पहले पढ़ा पहले पढ़ाते थे के प्लस थेओरी पोटेश्यम इफ्लक्स इंफ्लक्स थेओरी जिसमें ये पढ़ाया जाता था कि इस तो में ये छेद कप फुलेंगे क्या बंद होंगे उनकी मेकनिजम क्या है उस समय बताते थे पोटेश्यम आगे आगे पानी पीछे तीन पाइप ऊपर, एक पाइप नीशे, आब यह बात नहीं होगी, अब सीधे आपको दिमाद में रखना पड़ेगा, पूछी वाट, पूछी वाट, पूछी वाट, वाट, and how much, only single line, इधर देको, यहिगाड जाल है, बोलो सर नमस्ते ले, यह कई नमस्ते चला बही है, बत छेद बंद हो जाएगा तो ट्रांस्पिरेशन ज़्यादा होगा या कम पोलो या गैस का अधान परदान कौन करवा रहा है इस्टोमेटा का छेद पक्का अब कब गैस चाहिए कब नहीं चाहिए जब नहीं चाहिए तो फंद और जब चाहिए तो ओपर क्या इतनी बात एकद है डाइकोड मोनो कौड सेकेंडरी ग्रोथ नहीं करता ठीक अफरजी की बाते मत करना एक आद अपवाद हो आपके स्लैबस में नहीं है और इदर मोनो कौड चौडाई में नहीं बढ़ता पहरी बात अच्छे से जाने लो डाइकोड चौडाई में बढ़ता है कुछ बोलो बटा मोनो मतलब सिंगल सेचिस और आशी सर क्या है डाइकोड प्राइमरी ग्रोथ भी किया और भायाना सेगंडरी ग्रोथ किया बोलो बटा ये वताओ मेरे और आशी सर में कौन मोनो कौड है और कौन डाइकोड है किसको डंबल मारने की जरूओत है अशी सर अची सर अची सर अची सर अची सर आपको की आशी सर आपको बहुत है डंबल शेवड गार्ड सेल मोनो कॉट डंबल शेवड गार्ड सेल डंबल शेवड सीदे लिख रहा है मोनो कॉट पता अगर इसकी डंबल हो गई तो बीन शेवड बोल तो यार मर गए हो क्या बीन शेवड गार्ड सुनते जाना एक एक बात सिखाते जारा है पहले बताव यहां तक का सारा कॉंसेप्ट एकदम क्लियर हो गया है पताते ही नहीं हो यार एकदम क्लियर कोई डाउड ओर तो नहीं एकदम लॉजिकली क्लियर है सब कुछ स्टोमेटा स्टेम पे भी होगा लीप पे होगा किस पे स्ञादा होगा क्युटिकल दोनों पे होगी किस पे मोटी होगी युटिकल एपीडर्मिस का इसकी डिसका नवाए इसकी वजह आपके स्लैबस में नहीं है जो मैं अगली लाइन बोलने वाला हूँ वज़ा आपके स्लेबस में एक प्रतिशत भी नहीं है कहोगे तुमूँ फान दें और उस चीज़ को जानने की कोई और शक्ता नहीं है गार्ड सेल में क्लोरोब्लास होता है और बहुत महत्पूर है गार्ड सेल में क्लोरोब्लास का होना गार्ड सेल में क्लोरोप्लास होता है और बेहद महत्पूर है वहाँ पर क्लोरोप्लास का होना अब आपके मन में अगला प्रशन आ चुका है मुझे पता है भाईओ मैंनो आपके मन में आ रहा है कि एपिडेर्मिस में तो बड़ी पकेंटी बता रहे थे आप कि सनलाइट की इंटेंसिटी जादा है एक बार इधर समझाएं फिर आईचे समझाएं फिर आईचे समझाएं फिर आगे बढ़के समझाएं तो गार्ड सेल भी तो सरू उपर ही है सुनिये मूँ न फाड़ी है इधर देखिए हलो हाई आई नहीं एपिडर्पिस ऐसी है लेटी लेटी गार्ड सेल खड़ी है और जो सेल खड़ी है उस पर सनलाइट इंटेंसिटी हो जाएगी काम शुपराद हम सेल हैं हम सेल है पक्ता समझना मेरी बात और ये उपर लगी लाइट मालो क्या है आगर मैं लेट जाओंगा अगर मैं लेट गया तो बताओ एरिया जादा या कम लाइट पड़ेगी और अगर मैं खड़ा हो गया तो अब लाइट पड़ेगी समझपा है हमारी बात आओ मुन्ना तो गार्ड सेल में छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्ने मुन्ने क्या बना दो किलो रो पिलाश्ट बोलो किलो रो पिलाश्ट एकदम क्लियर है यहां तक बार आईए मैंने आता ही कहा था ना एपिडर्मि प्रस टिशियर्न अलग बात। अबात। एपिडर्मि स्थस्रेश्य वातL bud बोल दिया। टिशियोडियो गॉला इसली जा रहीं। गार्डसेटेवल सबचिबेरी सेल और फिर सेल हो गए। आपका क्यूटीकल हो गया। वोलतीह नहींसे है। और एक बन नराद हो जाते हैं मानते नहीं वे टम जल्दी है बहुत नकरीले हैं तुम मना लोगे हम जिस चीज से मानेंगे ना डबल चीज मारेटा विद लोड़ेट चीज विचीजबस्ट उपर से ओनियन कैप से कम की टॉपिंग साथ में चीजी डिप और अगर चौकोलावा केक है तो अच्छा लगेगा मोगे आओ रूट पानी और मिंडल को एबजॉब करता है पानी मिंडल कब एबजॉब होगा जब सर्फेस एरिया कम होगा या सर्फेस एरिया जाधा तो बेटा रूट की सेल को खींच के हमने निकाल दिया चौका और अधिस चौका इसको लट टूटे हो यह वाओ यह बताओ चौका ब्रांस देखरा है कि अन्बरांश अन्बरांस यूनि सेलिलर तिमाटी सेललर यूनि सेललर कुछ गाधे इसमें भी बैटे हैं जो टिक बनाएंगे यू यू गादा हाद यूनी सेलूलर आपने कभी गौर से मन लगा के देगा है प्लांड को कुछ प्लांड के जो स्टेम होती है और जो लीप होती है उस पर रेशे निकले होते हैं वो रेशे आँखों से दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं नहीं दिखते हैं रूट हेयर नहीं दिखेगा आँखों से क्योंकि root hair मात्र एक cell का खिचाओ है, एक cell का घंटा दिखेगी, एक cell का खिचाओ तो जी दिख जाएगा तुमको, root hair नहीं दिखेगा, लेकिन stem hair दिख रहा है, अगर stem hair दिख रहा है, इसका मतलब वो क्या है, multi cell, retinine नहीं है, पर इस्टम पे बनाए रहा रहा है यह कैसा ब्रांच कहा ब्रांच अब क्या हो गहा ब्रांच यह दोनों हो सकते हैं ब्रांच भी हो सकते हैं और इन्यां इन्हें मुहभबस से कहेंगे हम लोग बच्छो इस्टेम हेर, मारेस, इस्टेम हेर कौम लोग ट्राइकों भी बहुत है, यूनी की मल्टी, मल्टी, मल्टी चल्लर, साथ में ब्रांच भी हो सकते हैं और अन ब्रांच भी, जब दोनों हो सकते हैं तो याद ही नहीं करना, बहुत ऐसी बात NCRT ने लिगती हैं, तुमेरी आखे पीतल हो गई हैं, कहते ही, सॉफ्ट भी हो सकता है, और कड़ा भी हो सकता है, तो भाईया, अज सॉफ्ट या अज कड़ा क्या होता है, या तो कोई चीज सॉफ्ट है, जैसे मेरी वोईज, बहुत सॉफ्ट नहीं मेरी वोईज, कड़ी है, या तो कोई चीज सॉफ्ट होगी या तो कोई चीज कड़ी होगी, अब ये भी याद करोगे, कि सॉफ्ट भी होगा और कड़ा भी होगा, बिल्कुल नहीं, सीधे सीधे दिमाग में रखो, बस स्टेप, या सॉफ्ट, इसकी भी कुछ लोग ट्रिक बनाएंगे, एस एस, बैठे हैं आप है, हमें पता है, आओ, अगला, यार एक बाद बताओ भाई, भाई जी, भाई जी, इस्टेम और लीप पर क्यूटिकल तो पाई जा रही है, हम सोच रहे हैं अगर थोड़ा वैक्स और चड़ जाए, तो मेरा मानना वाटर लॉस अच्छा खासा रोक ले हैं, तैस वाई, कहते हैं ट्राइकों, कु अगर कोई चीज को सिक्रीट कर रही है, वैक्सी सप्चेंस, तो अब लेयर और मोटी हो जाएगी, क्या और पतली, और मोटी, तो अब बोलूगा सिक्रीटरी होता है, सिक्रीटरी, अर्थाद को सिक्रीट करेंगा, and prevent, रोक देगा, ट्रांस्पिरेशन, ट्रांस्पिरेशन मतला पानी का लोस वेपर यह सॉलिड जो बहुत इतनी बात एक एक बच्चे सुलीयर हो गई है बोलते ही नहीं हो या पीछे मालों क्या कर रहो भाई कर गया रहे हैं बताओ मेरे भाई एनॉटमी है इससे जादा conceptualize नहीं की जा सकती है इससे जादा अगर मैं conceptualize करूँगा तो तब करूँगा जब किसी डिगरी कॉलिर पड़ा रहा है आपके लेवल पर ही भाई पर conceptualization है अब आप इमानदारी से पहले बताओ कि यहां तक का logic एकड़म ठीर है अगर आप एनॉटमी रटने की कोशिश किये तो आपका काम लग जाएगा रटी नहीं जा सकती एनॉटमी सिर्फ समझना है सोचना है अब बैठ के एक बड़ सब कुछ एक बार सोचा जाए चलो साथ में सोच होगा लہर और साथ में वहाँ पर हेर भी है लीफ हेर और इसमेदर ही नहीं बूसे होगा क्या करने को दंबल तो मोनो कोट की अंदर वाणी लेयर मोटी और बाहर वाली की पतली अच्छा, guard cell और stomatal aperture मिलकर कहला है कि stoma stoma, stomata का singular है stoma के अगल वगल की कभी-कभी जो vicinity में vicinity मतलब अगल वगल की cell है वो divide करके उपर हो जाएंगे जिससे water loss जादा हो गया है, कम होगा कम होगा, stomata अंदर रह गया अंदर धसे रह गया जब stomata अंदर धसे रह जाते हैं इसी को बोलते हैं, sunken stomata कैसा? sunken, sunken मतलब धसा हुआ अच्छा, अगला, अगर मैं बात करूँ root hair, unicellular था, unbronze था इससे मेर तो दोनों hair, branch भी, unbronze भी, strip भी, loose भी तो उसे याद नहीं करना है important point is secretary है, ठीक है अच्छा, इसके बाद, subsidiary cell प्लस stoma, दोनों मिलकर कहलाएंगे, stomatal operators epidermis में chloroplast होगा नहीं, क्योंकि वो जल जाएगी लेकिन epidermis को cross करते हैं, करते हैं, जब हम अंदर मीजोफिल की तरफ बढ़ेंगे तो वहाँ पर chloroplast thin walled होगा, क्योंकि वहाँ पर light intensity कम हो गई है साथ मेंगर हम बात करें epidermis, क्यों तो epidermis continuous है इसके साथ साथ compactly packed है, लंबी cell से क्योंकि पुरे plant को cover करना है बाई, sunlight का सीधा सामना कर रही है, तो water का loss होगा, ज़ादा इसके से इमर्जेंसी कंडिशन के लिए वेक्यूल का साइज क्या है, बढ़ा, वेक्यूल का साइज बढ़ा होगा, तो साइटोप्लास कहां चला जाएगा, पेरी-फेरी पर Have you ever thought, क्या आपने कभी 11 मेंचीज सोची ती कि अनॉटमी इतनी इतनी conceptual होती है इमानदारी से, हमने भी नहीं सोची थी, हम खुद नहीं सोची धम मता दें, हमें यह पता था, कि अगर साइन्स है, तो भाई, कंसेप्ट है, बगार कंसेप्ट के कोई चीज साइन्स पे खड़ी नहीं होती है, तो मुझे जब तक कैथरी निशू और मेरा सामना नहीं अगर आप एक बुक पढ़ लो, तो राइटर आपके सामने बैठा है, आपसे बाते कर रहा है, अपनी बाते शेयर कर रहा है, अपने एक्सपिरियन्स शेयर कर रहा है, कैथरी निशू ने इतना सिस्ट्मेटिक लिखा भाई जी, इतना सिस्ट्मेटिक लिखा है, मतलत अब आप पहले बता यहां तक सब एकडम क्लीयर होचुका है एए लीप और स्थेंट मेश्टोमेटा किस पस पिर जाता है लीप पने लेट लेकिन मेंने यह नहीं बताया कि इसका फंक्शन क्या है मैंने बस बता जिए क्लोरप्लास्ट है और चलेगा नहीं क्यों क्योंकि सेल कैसी है खड़ी-खड़ी एकदम क्लियर हो तो वहां बोल दो या ओवर एन आउट अब बेटा मेरी बात सुरू आओ ये था एपिडर्मल टिशु सिस्टम ये जितनी बाते होई ये सब एपिडर्म पढ़िए चाहन लीव पढ़िए आपको मज़ेदार बात क्या है तीनों में तीन ही टिशु सिस्टम मिलता है जो सबसे बाहर वो क्या कहलाएगा एपिडर्मल अब एपिडर्मल के मैं अंदर जा रहा हूँ इधर देखेगा मान लो मैंने एक सर्किल बना दिया और ये हो ग आधर रही है G मैं ये एपिडर्मिस की सब्धोल ये यह हो गया आपका एपिडर्मल तिशु सिस्टम शॉट में लिक रहा है एक है इलेक्ट्रों ट्रांस पोर्ट्स इस्टम नहीे एपिडर्मल तिशु सिस्टम जो अंदर खुब Trungी सारा बहा हरा वह के लाएगा घ्राउं कहता है अरे यार क्योंकि अगर आप इस स्टेडियम देखे हो हम देखे हम देखे हैं अगर इस स्टेडियम देखे आप पावेलियन से बैठके उचाई से बैठके देखिए तो इस स्टेडियम में बढ़ा सा क्या दिखता है ग्राउंड ग्राउंड मतलब जो चीज जाधा मा लिखती है और इसमर्समी नीट बनाजेते हैं नीट ने कॉश्च नी मनाया कहते हैं ग्राउंड टिस्थम को डिफाइंड कैसे करते हैं कहते हैं एपीडर्मल हटा दो वैस्पोले तो जो बचा वो ground tissue वा भईया हुआ पहला तीसरा हटा तो तो दूसरा हम तो कहेंगे दूसरा तीसरा तो तो पहला पहला दूसरा तो तो तीसरा तीने हैं epidermal ground और वेस्टुलर, वेस्टुलर का मतलब मैंने आपको बॉडी पुटेंट सर्कुलेशन में बताया था वेस्टुलर का मतलब होता है पाई, जाइलम और फ्लोयम, किसमें आएंगे, वेस्टुलर में कहते हैं, एपिडर्मल हटाओ जाइलम फ्लोयम हटाओ उसके अलावा जो कुछ परो वो सब क्या है अब सुनते जाना मेरी बात मतलब बीच में जो कुछ माल भरा होगा वो क्या कहलाएगा ग्राउंड टिश्यू सिस्टम, क्या ये बात एक डम क्लियर है बोल दो यार अब बचा कौन सा वेस्कुलर वेस्कुलर मतलब जाइलम और फ्लोयम जाइलम और फ्लोयम में प्लीज सुनो मेरी बात जाइलम और फ्लोयम का अरेंजमेंट कैसा है अरेंजमेंट कहने का मतलब कहां कहां पर ये अरेंज है अगर इस्टियम की बात करें root की बात करें और leaf की बात करें एग chart बनाओगा उसमें सब ख़तम होगा xylem और phloem का आपसी arrangement क्या है क्या xylem और phloem एक ही radius पे रखे हैं या xylem phloem अलग-अलग radius पे रखे हैं इस आधार पर हमने arrangement of देखे बोल्ड की तरह arrangement of arrangement of vascular टिशू के आधार पर xylem और phloem के arrangement के आधार पर याज रखना पेटा parenchyma, kolonchyma, steronchyma तीनी परकार की cell है complex tissue plant पे दो होते हैं एक होता है xylem और एक होता है phloem complex issue कितने परकार के दो xylem और phloem arrangement of xylem और phloem के आधार पर तीन तरीका का arrangement देखा गया पहला देखा गया radial नाम से पकड़ेंगे दूसरा conjoint नाम से पकड़िए joint मतलब जुले हुए है xylem phloem मापस में जुले हुए है पहला क्या हो गया? radial दूसरा क्या हो गया? conjoint और तीसरा हो गया? concentric concentric का मतलब आपको पता होगा जब भी electrostatic पढ़ाया जाता है तो एक सवासा सवाल लगवाया जाता है कि एक स्वेर केंदर एक स्वेर रखा है बोलो यार दोनों concentric हैं concentric का मतलब दो ऐसे circle जिनका center क्या है? same पत्का same center से खीचेंगे दो circle क्या कहलाएंगे concentric अब देखते जाओ बेटा इक बाद बताओ मैं आप से एक बाद कहता था हूँ neural control and coordination में इंसान अंदर से कैसा जी हो? बाहर से बहुत अपने आपको क्या दिखाता है? अच्छा हर इंसान बाहर अपने आपको क्या पोल्ट्रे करता अच्छा उसे यह नहीं पता होता है पूछो क्या? इस दुनिया में कुछ समस्दार लोग भी है समस्दार कहने का मतलब जो अपने brain का इस्तमाल करते है वो आपको देखके ही पकड़ लेंगे कि आप सज बोलरों की जुड़ बोल लग वो आपके निगाहों से सब कुछ ठाम लेंगे सब कुछ आप अंदर से कितने भी जलील हो क्या बटा? लेकिन हाँ जलील लेकिन बहाद बहुत नादान वनोगे ओ माई गॉड आउच नू यस देखा होगा न? देखा होगा न बटा? बोलो जलील जाइलम हमेशा अंदर और नादान फ्लोयम बाहर चाहें कोई भी केस ले लो सबसे पहले कंसेंट्रिक देखेंगे क्योंकि यह हमको पढ़ना नहीं है जाइलम अंदर फ्लोयम बाहर दोनों का सेंटर सेम अब देखेंगे रेडियल बोलो रेडियल जब हम रूट काट के देखते हैं इदर ओए पागल वरत इदर जब हम रूट काट के देखते हैं तो रूट में जाइलम और फ्लोयम अलग अलग रेडियस पे रखे हैं मान लो जब मैं रूट को काट के सामने से देखूंगा root को काट के सामने से देखूंगा तो जलील जाइलम किदर होता है? अंदर और नादान phloem कहां होगा? बाहर जलील कौन बटा? जाइलम अंदर की तरफ? औ फ्लोयम बाहर बताओ जाइलम फ्लोयम सेम रेडियस पे हैं कि अलग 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 एकदम क्लेर? बोलो आर से रूट आर से रेडियल खताब रेडियल का एक्जामपल क्या हो गया? रूट अब चाहें मोनो कॉर्ट बोलो या डाइकॉर्ट अब बात करेंगे कंज्वाइंट का मतलब जुडा हुआ हुआ बोल क्यों रहो भाई बोला करो या कंज्वाइंट का मतलब जुडा हुआ पकाः आप इदर देखो कितना बना लिया? ड्रॉट करो बना बाद भी तुमाई लिए हेक्टिक हो जाता है और मैं हूँ नादान अगर जाइलम फ्लोयम फ्लोयम अपस है चिपके हुए है बताओ एक रेडियस में हैं कि अलग अलग हम लोग आपस में जॉइंट है क्या है जॉइंट जॉइंट है तो क्या कहलाएंगे कन जॉइंट पका क्या अगल बगल हैं क्या क्या हम लोग साथ में हैं क्या लगी हो बेटा बहुत समझ रहो किस्मत लेके आए होगे हम लोग आपस में जुड़े हुए हैं तो हम लोग क्या कहलाएंगे कंज्वाइन पक्ता और अगल बगल जुड़े हुए बोलो यार बोलो को कंज्वाइन तो हैं Conjoint के साथ साथ जुड़े तो है Conjoint के साथ साथ Co मतलब साथ साथ जहां लड़का लड़की साथ साथ पढ़ते हैं Co-Education और अगल बगल जुड़े हुए हैं तो Co-Lateral आओ इस समय Co-Lateral नहीं है बिटा इस समय में बहुत अच्छी अवस्था में हूँ इस समय में Bicolateral हूँ अर्थाब दोनों तरफ से जुड़े हुए हैं बोलो यार ये क्या था Co-Lateral ये क्या था Bicolateral बोलो इतनी बाते क्लियर हैं तो बिटा Conjoint कितने परकार का हुआ दो एक है Co-Lateral और एक है Bicolateral Co-Lateral और Bicolateral Bicolateral पहले बनाओ का क्योंकि इसको पढ़ना नहीं जाहिरम बीच ओ बीच फ्लोयम अगल बगल जाहिरम रिटल सेंडविच बन गया है ओ मैं गॉड और Co-Lateral देखिए जाहिरम अंदर फ्लोयम बाहर जाहिरम हमेशा अंदर Bicolateral बना के कट भी कर देना अपने दोस्तों को बता देना करना है यह सरने काई सबसे इंपोर्टेट है इसी उड़े से कट करा आजा है यह पहलो बाकी छोड़ो जाहिरम फ्लोयम सेम रेडियस पे कि अलग अला बोलते ही नहीं है यार सेम रेडियस पे जाहिरम हैंड फ्लोयम आर आर अन सेम रेडियाई हाँ लिखो कैम्बियम फ्लोयम लिखो मेरिस्मेटिक सेल्स की मेरिस्मेटिक सेल्स की मेरिस्मेटिक सेल्स की वाव इट्स शाइनी हो गया मेरिस्मेटिक सेल्स की सिंगल लेयर जो प्लांट में सर्कुलर वे में चारो तरफ पाई जाएगी बिटा इधर देखो मालो यह stem है, क्या है? stem और अगर मैरिस्मेटिक सेल की लियर चारों तरफ पाई जाएगी और यह अगर डिवाइड करेगी तो लेयर बड़ेगी एक से दो दो से चार तो बताओ प्लांट चोडाए में बड़ेगा कि लंबाई में? चोडाएगी जो प्लांट में सेगंडी ग्रोथ कराएगी बच्चों बोर्ट की तरफ देखिए पहले बताओ जिसको मैं ले रहा हूं इस समय ये कंजॉइंट है क्या कंजॉइंट का मतलब जाईल अप्लोय मापस में जॉइंट है कंजॉइंट में भी ये को लेटरल है को मतलब साथ सा अगर कैंबियम पाई गई हाँ देखना मेरा सिंगल लेर की डबल लेर सिंगल अगर कैंबियम पाई गई तो इस तरीके को बोलते हैं ओपन और अगर कैंबियम अपसेंट है तो इसे क्या बोलोगे close ये बताओ अगर cambium secondary growth कराता है और cambium है ही नहीं क्या बोला cambium secondary growth कराता है और cambium है ही नहीं तो secondary growth मोनो कॉर्ट में cambium क्या होगी अब से लिखो example diacot में होती है तो diacot stem लिख दिया और इधर क्या लिख दिया monocot stem इसके साथ-साथ leaf में भी कैसी होती है closed क्या leaf को कभी देखा चौराई में बढ़ते हुए और जाइम बढ़ते हुए देखा बोलो यार बोलते ही नहीं हो यार बोला करो बैठा ना करो यार लगातर बोलते रो पगलाते रो बिटा biology में अधिकतर चीज़ें क्या है thin लिखिए अब any part of monocot any part of monocot अलक से नहीं बिटा जो लिखा उसी को पर चढ़ा दो any part of monocot and leaf of any plant never show secondary growth according to NCRT never show secondary growth अब इसी को उल्टे तरीके से लिखो dicot stem अलग, monocot stem अलग, dicot root अलग, monocot root अलग, dicot leaf अलग, monocot leaf अलग, monocot leaf अलग, अगर आप अलग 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 पढ़ते हैं तो आप बेवकूफ हैं अलग अलगा, अलग महीं पढ़नाका, एक पढ़ना है, दूसरे को compare करना, एक पढ़ना लिए, देख लिए, डाईगोट system पढ़ लिया, तो अब देख लेंगे monocot stem में क्या difference है बाकि सब कुसे में, diicot leap पढ़ लिया, monocot leap तेक लेंगे क्या है monocot, समझेए ना विरुगा तो हमें overall पढ़ना क्या है, diicot और monocot फटा जिल रहा है न क्यादब किते लोग कह रहे हैं, किते लोग कह रहे हैं, अब रुख जाईए, आज की बाते यहीं था, बाती बाते कल करते हैं, थेंक्यू, धन्यवाद,